खबर चित्तौड़गढ़ जिले से, जहां जिले में राजस्थान के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय अशोक गहलोत एवं एक दिवसीय दौरे पर हेलीकॉप्टर से कपासन पहुंचे, जहां उन्होंने महंगाई राहत कैंप का उचित निरीक्षण किया और जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कपासन अस्पताल को उप जिला अस्पताल बनाने समेत कई घोषणाओं की। मुख्यमंत्री ने कहा कि आज हमें आजाद हुए 75 साल हो गए, आजादी का अमृत उत्सव भंडारा रोटी कपड़ा मकान का नारा नहीं होना चाहिए। अब समय आ गया है कि देश में right to social security act लागू होना चाहिए। आज दुनिया के कई देशों में सामाजिक सुरक्षा कानून अपने देश में केंद्र सरकार उसे लागू क्यों नहीं कर रही? उसके साथ के सीएम गहलोत ने प्रदेश में चलाई जा रही योजनाओं का जिक्र किया और उपलब्धियों के बारे में भी बताया। मुख्यमंत्री गहलोत ने आज कपासन में उप जिला अस्पताल आकोला को नगर पालिका बनाने एवं कपासन में एडीजे कोर्ट की घोषणा पर हाई कोर्ट से चर्चा के बाद कपासन में हाई कोर्ट स्थायी करने की मांग पूरी की। साथ ही उपखंड कार्यालय के गांव मातृकुंडिया डैम और सिंधेश्वर में कपासन देने वाली औरत के तालाब में पानी लाने के लिए डीपीआर तैयार करवाने, कॉलेज में 500 बालिकाओं के नाम होने के बाद कपासन में कन्या महाविद्यालय की घोषणा की। इससे पहले सीएम गहलोत हेलीपैड से सीधे दशहरा मैदान पहुंचे, जिन्होंने लाभार्थियों से बातचीत। मुख्यमंत्री ने चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना में जिनका निःशुल्क इलाज हुआ उनसे भी बातचीत की। इसमें दो लाभार्थियों का हार्ट अटैक ऑपरेशन हुआ था, जिसमें ग्यारह लगाया गया, जिसमें सात लाख का खर्च आया। आखिरी रतन कूटनीति उसका पति निःशुल्क इलाज हुआ है। पति के हार्ट की बीमारी थी, जबकि उसका हाथ की हड्डियां का ऑपरेशन हुआ। उसके साथ ही उन्होंने अन्य लाभार्थियों से भी बातचीत की।